नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Hindi में। आज का हमारा टॉपिक है add housing dot com leads to Google Sheets automatically. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप एक ऐसा integration बना सकते हैं Housing.com और Google Sheet के बीच में कि जैसे ही कोई न्यू लीड जनरेट हो Housing.com से तो ऑटोमेटिकली वो लीड का रिकॉर्ड ऐड हो जाए हमारी किसी पर्टिकुलर रो में Google Sheet में। दोस्तों ये पॉसिबल है, आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, जो कि एक अमेजिंग integration software है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ट्रिगर में लेना है Housing.com, एक्शन में आपको लेना है Google Sheet और पूरा प्रोसेस ईजिली हो जाएगा। दोस्तों मजे की बात यह है इसमें कोई भी कोडिंग स्किल की ज़रूरत नहीं है। अगर आप भी ये पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके Pabbly dot com slash connect. यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको सिंपली क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट बना सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूँगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में और क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है enter the name of the workflow. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट्स से मैं मेरी वर्कफ्लो को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ add housing dot com real estate leads to Google Sheets. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे ऑटोमेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो। तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे ऑटोमेशन को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी ऑटोमेशन में। तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करना है, इधर पर आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम ट्रिगर वाली स्टेप में काम करेंगे, तो इधर पर हम ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको चूज़ एप्लीकेशन में चूज़ करना है Housing.com. तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं Housing.com. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं Housing.com जो है वो एक बहुत ही अमेजिंग प्लेटफॉर्म है रियल एस्टेट बिजनेस ओनर के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि आप इधर पर आपकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको लिस्ट कर सकते हैं, जिसकी मदद से एक आपको एक एक्सपोजर मिलेगा, आप मोर क्लाइंट्स तक रीच कर सकते हैं। ये बहुत ही अमेजिंग प्लेटफॉर्म है। तो इधर पर हमारे यूज़ केस में हम क्या करने वाले हैं कि फॉर एग्जांपल आपने आपकी एक प्रॉपर्टी लिस्ट करी Housing.com पे और वहाँ से जो लीड्स जनरेट हो रही हैं, मतलब आपको जो क्लाइंट्स हैं वो आपकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानकारी जानना चाहते हैं, तो वो जो लीड्स जनरेट हो रही है उनका डेटा आप Google Sheet में रिकॉर्ड करना चाहते हैं। ठीक है, अगर आप ये चीज़ मैन्युअली करेंगे तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, लेकिन Pabbly Connect की मदद से आप एक ऐसा ऑटोमेशन बना सकते हैं कि जैसे ही कोई न्यू लीड जनरेट हो Housing.com पे तो ऑटोमेटिकली पूरा रिकॉर्ड ऐड हो जाए Google Sheet में आके इस तरह। जैसा कि मैं आपको एक सैंपल दिखाऊं, ये एक एग्जिस्टिंग लीड का डेटा यहाँ पे शो हो रहा है, demo user demo at the rate Pabbly dot com, उसकी ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर, सिटी। तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली डिटेल्स ऐड होती जाएं। तो ये पूरा हमारा ऑब्जेक्टिव है, ठीक है। तो इधर पर आपको Housing.com ले लेना है ट्रिगर में, ट्रिगर इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है न्यू Leads, ठीक है। तो दोस्तों आपको एक वेबहुक यूआरएल मिल जाएगा। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल की मदद से आप कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect में कनेक्ट कर सकते हैं। ये एज अ ब्रिज की तरह काम करता है और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से आपको रेस्पॉन्स कैप्चर करना है Pabbly Connect में Housing.com से, ठीक है। इधर नीचे आपको इन्फॉर्मेशन पढ़ लेना है कैसे ये पूरा प्रोसेस वर्क करता है। नीचे लिखा है to automate lead capture, copy the above webhook URL and configure it in your account. Reach out to your account manager from housing.com. Your integration will be activated by the team within a week's time. Once they activate the subscription, lead will start coming to the campaign selected by you, ठीक है। तो दोस्तों आपको इधर पर एक चीज़ समझना है कि ये जो अबाउ वेबहुक यूआरएल है इसको तो पहले आप हम कर लेते हैं कॉपी, ठीक है। हमने इसको कॉपी कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको रीच आउट करना है आपके अकाउंट मैनेजर को Housing.com के, या तो बैकएंड टीम को या अकाउंट मैनेजर को। तो वहाँ से वो लोग क्या करेंगे, वहाँ से वो ये वेबहुक यूआरएल आपके Housing.com अकाउंट में लगा देंगे, जिसकी मदद से आप लीड कैप्चर कर सकते हैं Pabbly Connect में। तो ये पूरा प्रोसेस कुछ इस तरह वर्क करता है कि इस वेबहुक यूआरएल की मदद से आप ये पूरा रेस्पॉन्स कैप्चर कर सकते हैं Pabbly Connect में, ठीक है। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोट भी गिवन है, click on the below capture webhook response button and then contact support so that webhook response is captured here when they set the webhook for you. तो जब एक बार वो वेबहुक का सेटअप कर देंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं waiting for webhook response हो रहा है, इसकी मदद से हमको यहाँ पे रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा, ठीक है। ऑलराइट, तो ये पूरा प्रोसेस दोस्तों कुछ इस तरह वर्क करता है। अब यहाँ पे आप टू सेकंड्स का वेट करिए, जिसकी मदद से मैं मेरे जो अकाउंट मैनेजर को उसको कॉन्टैक्ट करूँ, यहाँ पे वेबहुक रेस्पॉन्स कैसे रिसीव्ड होता है वो आपको शो कर पाऊँ, ओके। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह आपको रेस्पॉन्स कैप्चर होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल नंबर शो हो रहा है, लास्ट नेम शो हो रहा है, फर्स्ट नेम शो हो रहा है, ईमेल, लोकेशन। तो बेसिकली यहाँ पे इस तरह रेस्पॉन्स रिसीव होगा आपको Housing.com पे वेबहुक यूआरएल की मदद से। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव यहाँ पे क्या है, हमारा ऑब्जेक्टिव ये है add Housing.com real estate leads to Google sheet. तो हम ये चाहते हैं कि हम एक ऐसा ऑटोमेशन बना लें कि जैसे ही कोई न्यू लीड जनरेट हो हमको Housing.com से, तो ऑटोमेटिकली वो लीड का रिकॉर्ड हम ऐड कर लें Google Sheet में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे एक्शन स्टेप में आना है, यहाँ पे आपको चूज़ ऐप में सर्च करना है पहले Google Sheet. तो मैं हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं Google Sheets और नीचे से आपको Google Sheets चूज़ कर लेना है। उसके बाद एक्शन इवेंट आपको यहाँ पे चूज़ करना है, ऐड न्यू रो, क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा आपकी स्क्रीन पे जो बोल रहा है कनेक्ट Google Sheets अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे जो Google Sheets का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। इधर पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा है सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। तो अगर आपने आपका कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है तो आप सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ जा सकते हैं, या तो आपको ऐड न्यू कनेक्शन का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आप यहाँ पे जाते हैं ऐड न्यू कनेक्शन के साथ तो आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है साइन इन विद गूगल। तो पर्टिकुलर गूगल अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है जिसमें आपका Google Sheet का एक्सेस है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे integration बिल्ड हो जाएगा Google Sheet और Pabbly Connect के बीच में। मैं यहाँ पे जा रहा हूँ सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ क्योंकि मैंने ऑलरेडी मेरा कनेक्शन बिल्ड करके रखा है। सेव पे क्लिक करूँगा और आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे कनेक्शन हो गया है, गूगल शीट और Pabbly Connect के बीच में कनेक्शन बिल्ड हो गया। अब दोस्तों इस प्रोसेस में आगे बढ़ने से पहले आपको सबसे पहले स्प्रेडशीट सिलेक्ट करना है, ठीक है। वो इसलिए दोस्तों क्योंकि जो भी स्प्रेडशीट आप सिलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे नीचे डिटेल्स शो होंगी। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले स्प्रेडशीट सिलेक्ट कर लेता हूँ। स्प्रेडशीट का नाम है housing dot com real estate leads. ये पर्टिकुलर गूगल शीट में मैं डेटा ऐड करना चाहता हूँ तो मैंने इसको यहाँ पे चूज़ कर लिया, ठीक है। तो जो, जो भी स्प्रेडशीट आपने क्रिएट करके रखी हो गूगल शीट में वो आपको यहाँ पे विजिबल होगी, यहाँ से आप उस चीज़ को चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सिलेक्ट शीट में शीट वन ही है, यहाँ पे हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली फेच कर लिया शीट वन। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं first name, last name, email, phone number, city, ये सेम कॉलम्स हमको यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है। तो इधर पर हम डेटा ऐड करना चाहते हैं। अब मैं Pabbly Connect में वापस आ जाऊँगा। अब यहाँ पे आपको डेटा करना है मैप। अब मैपिंग कैसे करते हैं, बहुत सिंपल स्टेप है, आपको डेटा मैप करना है प्रीवियस स्टेप से। ये हमको यहाँ पे रेस्पॉन्स कैप्चर हुआ है, इधर से ही आपको डेटा मैप करना है, ठीक है। मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप भी है, इसका इंपॉर्टेंस भी हम समझेंगे। पहले हम यहाँ पे डेटा मैप करते हैं। तो फर्स्ट नेम में हम मैप कर देते हैं। फर्स्ट नेम क्या है, मैक्स फर्स्ट नेम है। लास्ट नेम क्या है, लास्ट नेम है हेल्स। ईमेल एड्रेस क्या है, ईमेल एड्रेस है hales one two three at the rate Pabbly dot com. Random phone number यहाँ पे ऐड कर देते हैं और सिटी में हम यहाँ पे लोकेशन में क्या दिख रहा है, भोपाल, ये हम ऐड कर देते हैं। तो मैपिंग बहुत ही सिंपल स्टेप है, जैसा कि आपने देख लिया कि डेटा आपको कुछ इस तरह मैप करना है। अब इसका इंपॉर्टेंस भी आपको समझना है। तो दोस्तों मैपिंग की मदद से आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ एक बार आपको यहाँ पे डेटा मैप कर देना है, उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे वैल्यू चेंज होती जाएंगी जब भी हमारा वर्कफ्लो रन होगा। तो बेसिकली भी फर्स्ट नेम है मैक्स, लास्ट नेम है Hales. For example next user जो लीड जनरेट हुई है उसका नाम है टेस्ट यूज़र, तो ऑटोमेटिकली टेस्ट यूज़र यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि हम मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं सिटी में मैनुअली डालूँ भोपाल, ये मैंने भोपाल मैनुअली डाला, ठीक है। तो हर रेस्पॉन्स में गूगल शीट में सिटी में भोपाल भोपाल ही आएगा क्योंकि हम उसको मैनुअली टाइप कर देंगे, ठीक है। तो, तो दोस्तों इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैप करेंगे उसकी मदद से आपको हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट होगा और कोई भी चीज़ आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करेंगे वो हमेशा स्टैटिक रहेगा, ठीक है। उसके बाद हमने यहाँ पे हमारा डेटा मैप कर दिया, सिंपली क्लिक करते हैं save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स मिल गया है। अपडेटेड स्प्रेडशीट आईडी शो हो रही है, अपडेटेड रेंज शो हो रही है, अपडेटेड रोज, तो टोटल कॉलम्स कितने अपडेट हुए, फाइव कॉलम्स थे वहाँ पे, फाइव के फाइव अपडेट हो गए। इसका मतलब ये हमारा ऑटोमेशन सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। आइए चेक करते हैं, मैं आपको ले चलता हूँ गूगल शीट पे। और जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक न्यू रिकॉर्ड हमको यहाँ पे ऐड हो गया है, मैक्स हेल्स इसका नाम है, ईमेल एड्रेस है hales one two three at the rate Pabbly dot com. यहाँ पे रैंडम फ़ोन नंबर शो हो रहा है, सिटी में भोपाल शो हो रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। आइए समराइज़ करता हूँ कि इस पूरे प्रोसेस में हमने क्या करा है। तो इस ऑटोमेशन में ट्रिगर में हमने लिया Housing.com, ट्रिगर इवेंट हमने लिया न्यू लीड्स, एक्शन स्टेप में हमने लिया गूगल शीट, एक्शन इवेंट हमने लिया ऐड न्यू रो, जिसकी मदद से हमने गूगल शीट में डेटा ऐड कर लिया। दोस्तों यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये इंस्टेंट ये पूरा प्रोसेस होगा। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे ही कोई न्यू लीड जनरेट होगी Housing.com पे तो तुरंत गूगल शीट में डेटा ऐड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। दोस्तों बहुत ही सिंपल ऑटोमेशन है, कोई भी कोडिंग स्किल की ज़रूरत नहीं है। आपको ये पूरा ऑटोमेशन एक बार बनाना है और पूरा काम अपने आप होगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप भी इस ऑटोमेशन पे काम करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.